हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू इंडेनी सड़ी इंडेनी सड़ी पर आपका स्वावत है दोस्तों UPSI के रिगार्डिंग एक बहुत अच्छी न्यूज आ रही है आप लोग लिए कि जो रेट डली थी UPSI के एक्जाम के रिगार्डिंग रिये एक्जाम की मांग कई स्ट्वें सुनवाई होगी और उसके बाद लगवग रिजल्ट आने की पूरी संभावना है मैं आपको बता दूं कि लगवग एक हपते दस दिन के अंदर आपका रिजल्ट आने की UPSI की रिजल्ट आने की पूरी संभावना है और उसके बाद आपको मैक्जिमम 15 दिन मिलींगे आप को अपने running की preparation करने के लिए तो ऐसे में आप लोग उसे गोजारिस है कि अगर आप अपनी running कर रहे हैं तो निरंदर करते रहिए और ध्यान रगिएगा कि 400 मीटर के ground में या 400 मीटर का जो एक round होता है उसको उस तरीके से practice करने की कोशिस कीजिएगा क्योंकि आपकी जो भी running होगी उसमें 12 round जो है वो आपको लगाना पड़ेंगे है ना तो एक जो psychology effect होता है कहां 12 round और कहां साथ से 8 round तो वो थोड़ा सा एक disturb करता है आपको running लगाने के समय तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि आप 12 round की practice बहुत जरूर से कीजिएगा अगर आप UPXI की running की तैयारी कर रहे हैं तो ठीक है अब आपका exam अब आपका result जो है वो बहुत दिल्दी आने की संबाबना है पहले आपकी final answer की आएंगी final answer की आने के दो से तीन दिन के बाद या एक से दो दिन के बाद आपका result जो है वो जाली कर दिया जाएगा फिलाल आप लोग लिए अच्छी न्यूस यही है कि जो याचिका डली थी कल उसको साम को जो है वो खारिज कर दिया गया है ठीक है अब आपके result जो है वो बहुत जलती आने की जो है वो संभावना है यही आज की इस वीडियो में जो है वो बताना था और मैं आपको बता चुका हूं कि अगर आप यूपी लेकपाल यूपीटर पलस सी पीटी यूपीटर पलस सी वीडियो की preparation कर रहे हैं तो मैं आने कैडि नहीं है तो मैं तो आपसे directly बोलता हूं कि आप class को dislike भी कर सकते हैं तो फिराल की वीडियो में सुर्फ इतना ही बताना था कि यूपी SI की result के regarding बहुत बड़ी update थी जो मुझे आपके साथ share करने थी result आपका बहुत जलती हाने की समभावना है क्यांकि याचिका जो है वो खा हारा तव